स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से XPclasses में। मैं चेतन प्रताप आज आपके लिए लेकर आया हूं क्लास ट्वेल्थ में इंग्लिश में प्रोज के अंतर्गत पहला चैप्टर, और चैप्टर का नाम है the last lesson by Alphonse Daudet. Chapter जो है वो देशभक्ति और देशभक्ति के साथ साथ एक ये इमोशनल स्टोरी है, और स्टोरी है जब फ्रांस और प्रशिया का युद्ध हुआ था उस समय से रिलेटेड स्टोरी है। हालांकि पूरी युद्ध की कहानी नहीं है, लेकिन युद्ध के इफेक्ट की कहानी है, ध्यान रखना। ठीक, तो चैप्टर बहुत अच्छा है, लास्ट तक कंप्लीट देखिएगा। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑल पर सेट कर लें, जिससे आगे जो भी हम वीडियो दें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप हर एक वीडियो का लाभ उठा सकें। चलिए शुरू करते हैं चैप्टर से। अब चूंकि जो ये कहानी है बाई अल्फोंसे डॉडेट द्वारा है, और ये जो है ऑथर जो है वो एक फ्रेंच नॉवेलिस्ट है और एक शॉर्ट स्टोरी राइटर है। हालांकि ये जो कहानी है, पूरी कहानी ये फ्रांस और प्रशिया के मध्य जो 1872 1871 के बीच में जो युद्ध हुआ था उससे रिलेटेड है। तो मैं आपको बता दूं, हालांकि प्रशिया जो है उस समय, प्रशिया अब तो नक्शे में प्रशिया नहीं है, लेकिन उस समय जर्मनी, पोलैंड और पार्ट्स ऑफ ऑस्ट्रिया, यानी ऑस्ट्रिया, जर्मनी, पोलैंड, इन तीनों के कुछ हिस्सों को, यानी पूरा जर्मनी आता था प्रशिया में, पोलैंड आता था और ऑस्ट्रिया के कुछ हिस्से आते थे, इन सभी को मिलाकर प्रशिया बोला जाता था। तो उस समय बिस्मार्क के नेतृत्व में, बिस्मार्क के नेतृत्व में प्रशिया ने फ्रांस को क्या किया था, हरा दिया था। ये तब की बात है। तो हराने के बाद प्रशिया ने फ्रांस के दो डिस्ट्रिक्ट थे, एक ऑल्सेक था और एक लॉरेन था, इन पर कब्जा कर लिया था। और जर्मनी की तरफ से ये ऑर्डर इश्यू हो गए थे कि फ्रांस के इन दो डिस्ट्रिक्ट में केवल और केवल फ्रेंच लैंग्वेज ना पढ़ाई जाकर केवल जर्मन पढ़ाई जाएगी। ठीक, तो ये तो अब चूंकि ऑर्डर इश्यू होने के बाद आफ्टर इफेक्ट क्या थी इसके, और इसी से रिलेटेड, इफेक्ट से रिलेटेड एक छोटी सी एक कहानी है। कहानी है एक टीचर की और एक स्टूडेंट की। ठीक, कहानी बहुत अच्छी है, मजा आ जाएगा। और कुछ देशभक्ति का टच भी इसमें दिया गया है। कहानी बहुत जबरदस्त है। चलिए अब चैप्टर से शुरू करते हैं, देखें जरा।
I started for school very late that morning, कि जो नैरेटर है वो कहता है I started for school very late that morning, कि उस समय मैं स्कूल के लिए बहुत लेट स्टार्ट मैंने किया, यानी देरी से निकला। And was in great dread, dread माने होता है डर, ऑफ स्कॉल्डिंग, और मुझे डांटे जाने का बहुत ज्यादा डर था, स्पेशली विशेषकर, बिकॉज क्योंकि M Hamel had said that, क्योंकि एम हैमिल ने ये कहा था। एम हैमिल कौन है मैं बता दूं, एम हैमिल क्लास टीचर है, ठीक। एम हैमिल हैड सेड, क्योंकि एम हैमिल ने ये कहा था दैट कि he would question us on participle, कि वो हमसे पार्टिसिपल पर क्वेश्चन करेंगे। यानी जो फ्रेंच नाम का लड़का है, हालांकि इसमें नाम इसका बाद में आएगा, मैं आपको पहले से बता दे रहा हूं। तो वो कहता है कि मैं स्कूल के लिए लेट किया और उस दिन मुझे डांटे जाने के, स्कॉल्डिंग का डर था, है ना। वो इसलिए था क्योंकि एम हैमिल ने ये कह के रखा था कि अगले दिन जब क्लास स्टार्ट होगी तो पार्टिसिपल पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। And I did not know, और नैरेटर कहता है I did not know the first word about them, और पार्टिसिपल के बारे में मुझे पहला भी शब्द पता नहीं था। फॉर अ मोमेंट, एक क्षण के लिए, I thought of running away, एक क्षण के लिए मुझे, मैंने सोचा, I thought of running away, मैंने भाग जाने का सोचा। And spending the day out of the doors, और मैंने सोचा कि उस दिन आउट ऑफ द डोर्स, कि घर के बाहर दिन बिताने का सोचा। पहले सोचा कि घर से, स्कूल से भाग जाऊं और घर के बाहर दिन बिताऊं। इट वाज सो वार्म, अब जो मौसम था बहुत गर्मी थी। सो ब्राइट, बड़ा चमकीला मौसम था, यानी धूप निकली हुई थी। The birds were chirping at the edge of the woods, और बर्ड्स वर चर्पिंग, जो चिड़िया थी वो चहचहा रही थी। At the edge of the wood, जंगल के छोर में, जंगल के किनारे आवाज आ रही थी उस छोर, चिड़ियों के चहचहाने की। And in the open field, और खुले मैदान में, back of the sawmill, sawmill माने होता आरा मशीन, आरा मशीन के पीछे the Prussian soldiers were drilling, जो प्रशियन सोल्जर्स थे, जो प्रसा के सोल्जर्स थे, वो ड्रिलिंग कर रहे थे, युद्धाभ्यास कर रहे थे। यानी जब नैरेटर ने सोचा कि आज स्कूल का गोला मारा जाए, स्कूल ना जाया जाए, घर के बाहर दिन बिताया जाए, तो बताता है कि उस दिन मौसम बड़ा गर्म था, चिड़िया चहचहा रही थी जंगल के छोर में, और आरा मशीन के पीछे जो खुला मैदान था, ओपन फील्ड थी, वहां प्रशियन सोल्जर्स क्या कर रहे थे, ड्रिलिंग कर रहे थे। It was all much more tempting, और ये सब सारी चीज क्या थी, ऑल मच मोर टेम्पटिंग, ये चीजें ज्यादा टेम्पटिंग थी, प्रलोभित करने वाली थी। देन किसकी अपेक्षा, then the rule for participle, कि पार्टिसिपल के लिए जो रूल है उसकी अपेक्षा ये चीजें ज्यादा टेम्पटिंग थी। But I had the strength to resist, लेकिन मेरे पास इतनी क्षमता थी कि मैं रेजिस्ट कर सकूं, प्रतिरोध कर सकूं। And hurried off to school, और स्कूल के लिए जल्दबाजी में चला गया मैं। यानी वो सोचता है अपने से कि इतनी तो क्षमता है, कितना तो सहन कर सकते हैं, अगर टीचर कुछ कहेंगे, डांटेंगे वगैरह तो सब इतना तो सहन हो जाएगा। And hurried off to school, और मैं इतना कहकर स्कूल के लिए निकल गया, हरीड ऑफ हो गया, तेजी से निकल गया। क्लियर हो गई बात? तो कहानी आगे मूव करती है, आगे समझिए। ठीक, when I pass the town hall, जब मैं टाउन हॉल पास करके गया, कहने का मतलब टाउन हॉल यानी जो अथैया होती है वहां से जब मैं गुजरा, टाउन हॉल माने होता है कस्बे का एक बड़ा हॉल, कह, कह सकते हैं वहां जहां लोग ज्यादा जमा होते हैं, इकट्ठे होते हैं। When I pass the town hall there was a crowd in front of the bulletin board, कि जब मैं टाउन हॉल पास करके गया, वहां से गुजरा, वहां से गुजरा, पास हुआ वहां से, तो there was a crowd in front of the bulletin board. Bulletin board का मतलब होता है सूचना पट, कि एक भीड़ थी बुलेटिन बोर्ड के पास, एक भीड़ थी, क्राउड था। इन फ्रंट ऑफ माने होता है के सामने, उस बुलेटिन बोर्ड के सामने काफी भीड़ लगी थी। फॉर द लास्ट 2 इयर्स, और पिछले 2 वर्षों से, all our bad news had come from there, और हमारी जो भी जितनी भी बुरी न्यूज होती थी वो सारी 2 वर्ष से वो सारी बुरी न्यूज वहीं से आ रही थी, उसी बुलेटिन बोर्ड से। ध्यान रहे, ठीक। अब वो न्यूज कौन कौन सी थी जो बुरी न्यूज थी? द लॉस्ट बैटल्स, हारे हुए युद्ध के का न्यूज, द ड्राफ्ट, सेना की भर्ती की news, the order of the orders of the commanding officer, और कमांडिंग ऑफिसर के ऑर्डर, ये सारे बुरे समाचार वहीं से आते थे। And I thought to myself, और मैंने सोचा, विदाउट स्टॉपिंग, बिना रुके मैंने सोचा, what can be the matter now, कि अब क्या मैटर हो सकता, अब क्या बात हो सकती है, मैंने सोचा। ठीक, आगे देखें। देन, तब, I as I hurried by as fast as I could go, as I hurried, अब जितना हरी होके, जितना जल्दी होके, by as fast as I could, कि जितना तेजी से मैं जा सकता था उतनी ही तेजी से, द ब्लैकस्मिथ द वॉचर, जो ब्लैकस्मिथ थी, जो लोहार था, ठीक, जिसका नाम था वॉचर, हु वाज देयर, जो वहां था, कि जब मैं वहां तेजी से गुजर रहा था, इतनी तेजी से, तेजी से मैं जा सकता था, है ना, तो उस समय वहां क्या था, एक ब्लैकस्मिथ था जिसका नाम था वॉचर, हु वाज देयर, जो वहां था, विद हिज अप्रेंटिस, अप्रेंटिस माने होता है चेला, जो अपने चेले के साथ, अप्रेंटिस माने नौसीखिया भी होता है, जो अपने चेला के साथ वहां मौजूद था, रीडिंग द बुलेटिन, बुलेटिन को पढ़ रहा था, कॉल्ड आफ्टर मी, उसने मुझे पीछे से बुलाया, कॉल्ड आफ्टर मी, यानी जैसे ही मैं वहां से गुजरा उसने पीछे से बुलाया, called after me, don't go so fast bub, और मुझे बोला अरे छोकरे, डोंट गो सो फास्ट, कि इतने तेज मत भाग। You will get to your school in plenty of time. Plenty माने होता पर्याप्त, कि तुम पर्याप्त समय में अपनी स्कूल में पहुंच जाओगे। पर्याप्त समय, टेंशन न लो, ज्यादा तेज ना भागो, जल्दी पहुंच जाओगे समय से। आई थॉट, मैंने सोचा, he was making fun of me, मैंने सोचा he was making fun of me. Make fun माने होता है मजाक बनाना, कि शायद वो मेरा मजाक बना रहा है, ऐसा मैंने सोचा। And received M Hamel, M Hamel's and reached, और मैं पहुंच गया M Hamel's little garden all out of breath, और मैं एम हैमिल के छोटे से गार्डन के पास पहुंच गया, ऑल आउट ऑफ ब्रेथ, कि एक सांस में पहुंच गया बिना रुके। यूजुअली प्राय, व्हेन स्कूल बिगिन, जब स्कूल शुरू होता था तो there was a great bustle, कि बहुत ज्यादा शोर होता था। जब भी स्कूल शुरू होता था, स्टार्ट होता, बहुत शोर हो-, होता था। Which could be heard out in the street, कि जो बाहर गली में भी सुनाई देता था, सुनाई दे सकता था, है ना। तो बताता है जब प्राय स्कूल शुरू होता था यूजुअली, तो जो शोर होता था स्कूल का वो गली के बाहर भी सुनाई देता था, यानी उसकी आवाज आती थी बाहर। ठीक, आगे देखते हैं अगला। The opening and closing of desk, अब क्या क्या सुनाई देता था? The opening and closing of desk, कि डेस्क के खुलने और बंद होने की आवाज। लेसन्स रिपीटेड इन यूनिसन, अब जो एक सुर में जो लेसन वगैरह बच्चे रिपीट करते हैं ना, दोहराते हैं, वो, वो सुनाई देता था। वेरी लाउड, बहुत तेज। और with our hands over our ears, और इतना तेज होता था ये आवाजें कि हमारे अगर हाथ ओवर आवर ईयर्स, हमारे कानों के ऊपर भी हमारे हाथ हो तो भी सुनाई दे सकते। To understand the bet, to understand better, तो भी बहुत अच्छे से, बड़े बेटर तरीके से ये समझ आ सकती थी चीजें। And the teacher's great ruler rapping on the table, और टीचर का जो ग्रेट रूलर था, रूलर माने जो फुटा लिए होता ना वो स्केल, वो भी जो रैप करता था टेबल में, वो भी सुनाई दे जाता था। ये सारी चीजें सुनाई देती थी बाहर भी। समझ रहे हो कि डेस्क का खुलना बंद होना, पाठ का दोहराया जाना, और इतना तेज ये सब होता था कि अगर कान के ऊपर हाथ भी रख लिए जाए तो भी अच्छा समझ में आ जाए, और टीचर के रूलर को रैप करने की आवाज। बट लेकिन, बट लेकिन now it was all so still, लेकिन अब जो था बड़ा बहुत शांत था। It was all so still, सब कुछ शांत। I had counted on the commotion to get to my desk without being seen.
I had counted on the commotion, commotion माने होता है शोरगुल, काउंटेड ऑन माने होता है निर्भर करना, कि मैं तो जो शोर हो रहा था ना इसी चीज पर निर्भर होता था, निर्भर कर रहा था, माने मैं तो इसी चीज पर आश्रित था, to get to my desk without being seen, कि बिना देखे, कि कोई मुझे देख ना पाए, मैं बिना देखे अपनी सीट पर पहुँच जाऊँ, इसके लिए मैं उस भीड़ पर आश्रित था, सॉरी भीड़ नहीं, उस शोर पर, कमोजन पर आश्रित था। बट लेकिन ऑफ कोर्स वास्तव में that day everything had to be as quiet as Sunday morning, लेकिन उस दिन everything had to be as quiet as, इतना शांत जितना संडे मॉर्निंग, लेकिन उस समय उस दिन सब कुछ इतना शांत था जितना कि संडे मॉर्निंग को होता था। थ्रू द विंडो, खिड़की से, आई सॉ माई क्लासमेट्स, अब जब खिड़की से मैंने झाँक के देखा तो मैंने अपने क्लासमेट्स को देखा, ऑलरेडी इन देयर प्लेसेस, जो पहले से ही अपनी जगह पर बैठे थे, and M Hamel walking up and down, और जो एम हैमिल थे वो वॉकिंग अप एंड डाउन, आगे पीछे जा रहे थे ऐसे वो, है ना, walking up and down with his terrible, terrible माने भयानक, iron ruler under his arm, वो अपनी आर्म में ऐसे बाह में आयरन रूलर को ऐसे दबाए वो आगे पीछे टहल रहे थे ऐसे, समझ रहे हो, ये चीज हो रही थी, ठीक। I had to open the door, अब मुझे क्या करना था, खिड़की से सब ये वो झांक रहा है और अब ए, अभी क्लास के अंदर नहीं गया, खिड़की से ही बाहर झांक रहा है और कह रहा है, अपने आप से कह रहा है, बता रहा है अपन लोगों को, क्या बता रहा है, I had to open the door and go in before everybody, वो कह रहा है मुझे बस दरवाजा खोलना था और अंदर जाना था सबके सामने, बिफोर एवरीबडी, गो इन, अंदर जाना था before everybody. You can imagine, आप अब कल्पना कर सकते हो, हाउ आई ब्लश्ड, कि कितना मैं सकुचाया, ब्लश्ड हुआ, लज्जित हुआ, and how frightened I was, और कितना मैं डरा हुआ था। अब आप ये खुद सोच सकते हो इतना सब, ठीक, मतलब अभी अंदर नहीं गया है, अभी सोच रहा है सिर्फ, ठीक। आगे देखो, बट नथिंग हैपेंड, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, जैसा सोचा था वैसा कुछ भी नहीं हुआ। But nothing happened, M Hamel saw me, M Hamel ने मुझे देखा, एंड सेड, सेड वेरी काइंडली, और बड़ी दयालुता पूर्वक, बड़े कोमलता पूर्वक उन्होंने कहा, go to your place quickly, quickly माने जल्दी से, कि जल्दी से अपनी जगह पर जाओ, इतना टीचर ने कहा, कहा कुछ नहीं, बस इतना ही कहा कि जल्दी से अपनी जगह पर जाओ। लिटिल फ्रेंच, छोटे फ्रेंच, अब यहाँ नरेटर का नाम यहाँ से पता चलता है कि फ्रेंच जो है वो क्या है, नरेटर है। उसने कहा जल्दी से अपनी जगह पर जाओ। We were beginning without you, कि हम तुम्हारे बिना चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे थे, अब तुम अपनी जगह पर जाओ। We were beginning without you, हम तुम्हारे बिना चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे थे, अब तुम अपनी क्लास पर जाओ।
I jumped over the bench and sat down at my desk. I jumped over the bench, कि मैं बेंच के ऊपर जंप कर गया, and sat down at my desk, और अपनी डेस्क पर जाके बैठ गया। नॉट टिल देन, अब तब तक नहीं, when I had got a little over my fright, अब जब तक ऐसा नहीं हो गया जब तक कि मैंने अपने डर पर कुछ, फ्राइट माने होता भय, अपने भय पर कुछ कंट्रोल नहीं पा लिया। तो did I see that our teacher had on his beautiful green coat. अब इसके पहले कि मैं, मैंने अपने जब मैंने अपने डर पर थोड़ा कंट्रोल किया तो मैंने क्या देखा, did I see that our teacher, कि हमारे जो टीचर थे, had on his beautiful green coat his frilled shirt, frilled माने होता है झालरदार, कि मैंने देखा कि जो हमारा टीचर है यानी एम हैमिल, वो अपने ब्यूटीफुल ग्रीन कोट में है और अपनी फ्रिल्ड शर्ट, झालरदार शर्ट पहने हैं, and the little black silk cap, और एक छोटी सी ब्लैक सिल्क कैप भी लगाए है वो, है ना, काली रेशमी टोपी, ऑल एम्ब्रॉयडर्ड, और जो पूरी टोपी है उसकी पूरी एम्ब्रॉयडर्ड है, जड़ी हुई टोपी, यानी उसमें कसीदाकारी की गई है, समझ गए। दैट ही नेवर वोर, और वो चीज वो कभी नहीं पहनता था। यानी अब वो बता रहा है कि इसके पहले कि मैं नॉट टिल देन, तब तक ऐसा नहीं हुआ था, ठीक, जब तक कि मतलब मैंने when I I had got a little over my fright, कि जब तक मैंने जब अपने मैंने थोड़ा भय पर कंट्रोल किया तो मैंने क्या देखा कि टीचर उस दिन क्या करे था, ब्यूटीफुल ग्रीन कोट पहने था, फ्रिल्ड शर्ट थी और लिटिल ब्लैक कैप लगाए था, सिल्क कैप, और पूरा जो कैप था वो ब्रॉयडर एम्ब्रॉयडर्ड था, माने उसमें कसीदाकारी की गई थी, बढ़िया बुना हुआ था। दैट ही नेवर वोर, वो वियर माने होता पहनना, वोर माने पहने हुए था। Except on inspection and prize days, कि जिसको वो कभी भी नहीं पहनता था, केवल या तो इंस्पेक्शन में पहनता था या प्राइज डेज में पहनता था, या तो जब इंस्पेक्शन करने आता था क्लास का तब पहनता था, या फिर प्राइज डेज, जिन जिस दिन प्राइज वगैरह बंटने होते थे तब पहनता था। इसके अलावा वो और कभी ये सब चीजें नहीं पहनता था, मतलब उनके टीचर ये चीजें और सब नहीं पहनते थे। आगे देखो, हाँ, बिसाइड्स, इसके अतिरिक्त, the whole school seemed so strange and solemn. Solemn का मतलब होता है गंभीर, और इसके अलावा जो पूरा स्कूल था बड़ा अजीब लग रहा था और गंभीर लग रहा था। बट द थिंग, लेकिन एक चीज, दैट सरप्राइज्ड मी मोस्ट, लेकिन एक वो चीज जिसने मुझे सबसे ज्यादा सरप्राइज किया, वाज टू सी, जिस चीज ने मुझे सबसे ज्यादा सरप्राइज किया वो क्या था? वाज टू सी, वो था क्या देखना था? Was to see, was to see. अब देख रहे हैं ये, इसमें देखो ये खिड़की से झांक रहा है, है ना, ये स्कूल पहुँचने वाला इसमें बताया गया है। आगे देखो वाज टू सी, लेकिन वो कह रहा है बट द थिंग, लेकिन वो एक चीज दैट सरप्राइज मी मोस्ट, जिसने मुझे सबसे ज्यादा चकित किया, was to see on the back benches, कि was to see on the back benches, कि वो देखकर मैं सरप्राइज हुआ। क्या देखकर? ऑन द बैक बेंचेस, कि पिछले वाली बेंचेस पर, दैट वर ऑलवेज एम्प्टी, एम्प्टी, जो हमेशा खाली होती थी, the village people sitting quietly like ourself, कि उसमें गाँव वाले लोग भी हमारी तरह सिटिंग क्वाइटली, बड़े आसानी से शांति से बैठे थे, है ना। ओल्ड हाउजर, उसमें कौन था? ओल्ड हाउजर था उन लोगों में, with his three cornered hat, जो तिकोना हैट लगाए हुए था old Hauser. The former mayor, पूर्व मेयर भी था, द फॉर्मर पोस्टमास्टर, पूर्व पोस्टमास्टर भी था, and several other villager besides, और इन सब के अतिरिक्त अन्य लोग भी थे, और भी अन्य लोग थे। एवरीबॉडी लुक्ड सैड, प्रत्येक व्यक्ति बड़ा दुखी था। And Hauser had bought an old primer, और हाउजर जो था वो एक पुरानी प्राइमर लेके आया था। प्राइमर का मतलब होता है पुरा प्रारंभिक पुस्तिका, वो लेकर आया था। थम्ड एट द एजेस, और जो वो किताब थी ना, जब ज्यादा किताब घिस जाती तो थम्ड हो जाती, माने कहने का मतलब उसमें उंगलियों के निशान पड़ जाते हैं और वो रद्दी टाइप की हो जाती, तो वैसे ही हो गई थी। Thumbed at the edges, edge माने होता है छोर, कि प्राइमर जो थी वो थम्ड एट द एजेस, छोर पर घिस चुकी थी। And he held it open on his knees, और वो अपने नीज, घुटनों पर इसको ओपन पकड़े हुए था खोल के। With his great spectacles lying across the pages, और with his great spectacles, spectacles माने होता है चश्मा, लाइंग अक्रॉस दी पेजेस, और पेजेस पर जो चश्मा था वो भी पड़ा हुआ था, माने ऐसे घुटने में रखे था और चश्मा पेज के ऊपर रखे था। ठीक, आगे देखेंगे। While I was wondering about it all, कि जब मैं इन सब के बारे में वंडरिंग कर रहा था, माने विचार कर रहा था, आश्चर्य कर रहा था, तो M Hamel mounted his chair, तो एम हैमेल अपनी चेयर पर माउंट हो गए, चढ़ गए, माने बैठ गए। And in the same grave and gentle tone, और उसी अपनी सेम माने उसी, उसी तरीके की, ग्रेव माने गंभीर और जेंटल टोन में, हल्की टोन में, which he had used to me, कि जो जिस टोन में वो मुझे बोला करते थे, he had used to me said, उन्होंने कहा, क्या कहा? माई चिल्ड्रन, मेरे बच्चों, this is the last lesson, कि ये लास्ट लेसन है, आई शैल गिव यू, कि ये लास्ट लेसन है जो मैं आपको दूँगा।
The order has come from Berlin, कि बर्लिन से ऑर्डर आ चुके हैं to teach only German in the schools of Alsace and Lorraine, कि ये बर्लिन से ऑर्डर आ चुके हैं कि ऑलसेक और लॉरेन के स्कूल में केवल जर्मन पढ़ाई जाएगी। The new master comes tomorrow, कि जो अगला टीचर है आपका, नया टीचर है, वो कल आएगा। This is your last lesson, और ये आपका लास्ट लेसन है, है ना। I want you to be very attentive, और मैं चाहता हूँ कि आप बहुत अटेंटिव हो, बड़े ध्यान से चैप्टर को समझें और पढ़ें। ये माने टीचर ने ये चीज बोली कि बर्लिन से ऑर्डर आ चुका है कि अब ऑलसेक और लॉरेन में केवल जर्मन पढ़ाई जाएगी और जो आपका नया टीचर है वो कल आएगा। ये चीज इतनी उसने कही। देखो ये टीचर बैठा है, आगे चलते हैं, ठीक। What a thunder clap these words were to me. Thunder clap माने बिजली की कड़कड़ाहट। अब बिजली की तरह ये शब्द मेरे लिए कड़के, है ना। ऑन दी ओह दी रेचेज, अरे दुष्टो, that was what they had put up at the town hall. यही चीज है, ये वही चीज है जो टाउन हॉल में उन्होंने रखी थी। अब रखी थी माने जो सूचना चिपका के रखी थी, ये वही चीज है। अब उसको समझ में आई कि जब वो रास्ते में आ रहा था तो वो कह रहा था अरे क्या बात है, कोई अब क्या बात हो सकती है, ये बुलेटिन बोर्ड में ये क्या है, सूचना काहे की है। तो अब उसको चीज समझ में आ गई कि ओह द रेचेज, अरे दुष्टो, दैट आ मतलब दुख है उसको, आश्चर्य, आश्चर्य, दुख वाला आश्चर्य उसको। Oh the wretches, that was what they had put up at the town hall, यही चीज है जो टाउन हॉल में थी। माय लास्ट फ्रेंच लेसन, मेरा अंतिम फ्रेंच लेसन। वाई, क्यों? आई हार्डली न्यू, कि मुश्किल से मैं जान पाया। I hardly knew how to write, कि मुश्किल से तो मैं लिखना सीख पाया। I should never learn any more, कि अब मैं और ज्यादा कभी इसको नहीं सीख पाऊँगा। मस्ट स्टॉप देयर, अब मुझको इसे वहीं रोकना पड़ेगा। देन तब, अब मुझे इसको वहीं रोकना पड़ेगा। ओह how sorry I was for not learning my lesson, कि अब हाउ सॉरी आई वाज, कि कितना दुखी था, for not learning my lesson, कि मैं अपने चैप्टर्स को ना सीख पाने के लिए बहुत ज्यादा दुखी था। For seeking birds, seeking birds चिड़िया खोजने में, सीकिंग बर्ड्स एग्स चिड़ियों के अंडे खोजने में मैंने क्या किया था, समय दिया था, है ना। मतलब इन सब चीजों के लिए मैं दुखी था। अब चूँकि मैं चैप्टर तो नहीं पढ़ पाया, लेकिन अब मैं दुखी इस बात के लिए था कि चिड़ियों के अंडे खोज रहा था, जब पढ़ नहीं रहा था तो क्या कर रहा था, ये सब किया करता था। और going, going sliding on the Saar, और सार एक जगह का नाम है कि जहाँ मैं स्लाइडिंग के लिए जाता था।
फिसलन के लिए, है ना। My books that had seemed such a nuisance while ago, में वाइल माने होता है क्षण, एगो माने पूर्व, नॉइसेंस माने परेशानी, कि मेरी किताबें that had seemed such a nuisance a while ago, कि एक क्षण के लिए मेरी किताबें कि जो मुझे नॉइसेंस प्रतीत हो रही थी, है ना, माने परेशानी प्रतीत हो रही थी, ये मेरी किताबें जो मुझे बहुत बुरी लग रही थी, बोझ सी लग रही थी, है ना। अब बढ़ते हैं आगे। सो हैवी टू कैरी, ये मेरी जो किताबें थी मुझे ले जाने में भी बड़ी भारी लग रही थी। माई ग्रामर, मेरी ग्रामर और my history of the saints, संतों का इतिहास, वर ओल्ड फ्रेंड्स नाउ, अब ये मेरी सारी पुरानी मित्र हो चुकी थी। कहने का मतलब अब ये मेरे लिए सारे पुराने मित्र बन चुके थे, क्योंकि ऑर्डर बर्लिन से आ चुके हैं कि अब ये सब नहीं पढ़ाया जाएगा, है ना। नाउ दैट की I could not give up, कि वो मित्र हो चुके हैं जिनको मैं त्याग नहीं सकता था, I could not give up, छोड़ नहीं सकता था। एंड एम हेमेल टू और एम हेमेल भी, है ना, इनको भी नहीं। The idea that he was going away, और ये विचार कि वो जा रहे हैं, गोइंग अवे, यहाँ से जा रहे हैं, भाग रहे हैं, है ना। That I should never see him again, और ये विचार कि मैं उनको फिर कभी नहीं देख पाऊंगा, I should never see him again, कि मैं उनको फिर से कभी नहीं देख पाऊंगा, made me forget all about his ruler, कि इस दुख ने मुझे made me forget all about his ruler, कि उनके रूलर के बारे में मुझे सब कुछ भुला दिया। कहने का मतलब इतना दुख था कि वो जब छड़ी चलाया करते थे रूलर से तो वो भी मैं भूल गया था, है ना। And how cranky he was, और ये भी मैं भूल गया था कि वो कितने क्रैंकी थे, कितने चिड़चिड़े थे, ये सब उनके बारे में, यानी उनकी सारी बुराइयां भूल के अब केवल अच्छाइयां उसको याद बची। समझ रहे? आगे देखो, पुअर मैन, बेचारा, अब ये टीचर के लिए कह रहा है, poor man, it was in honour of this last lesson that he had put on his fine Sunday clothes, कि it was in honour of this last lesson, कि ये इसी लास्ट लेसन के सम्मान में है ऐसा कि he had put on his fine Sunday clothes. Put on माने होता पहनना, कि टीचर जो है वो फाइन संडे क्लॉथ पहन के आया है, अच्छे अपने जो, जो कपड़े वो संडे को पहन के आता था वही कपड़े वो पहन के आया है, तो ये वो इसलिए आया है कि इस लास्ट लेसन के ऑनर में, सम्मान में। एंड और नाउ आई अंडरस्टूड, और अब मैं ये समझ चुका हूं कि why the old man of the village were sitting there in the back of the room, और मैं ये भी समझ चुका हूं कि क्यों ये पुराने लोग, जो गांव के ये बूढ़े बुजुर्ग लोग हैं, ये क्यों बेचारे यहाँ बैठे हैं, ये भी मैं समझ चुका हूं।
है ना। फिर वो आगे कहता है इट वाज बिकॉज, ऐसा इसलिए है कि दे वर सॉरी, कि ये लोग सब दुखी हैं, टू, ये लोग भी दुखी हैं, दैट कि they had not gone to school more, कि वे ज्यादा स्कूल नहीं गए, इस बात के लिए वो दुखी हैं। इट वाज देयर वे, ये उनका देयर वे, उनका तरीका है, of thanking our master for his 40 years of faithful service, कि ये मेरे, हमारा जो मास्टर है उसकी 40 साल की जो फेथफुल सर्विस है उसको बोलने का क्या है, ये उसका तरीका है। And of showing their respect for the country that was theirs no more, of showing their respect for the country that was there no more, और ये उनका तरीका है अपने देश के प्रति सम्मान व्यक्त करने का, of showing their respect for the country, और देश के लिए सम्मान व्यक्त करने का, that was theirs no more, कि जो उनका नहीं था वो सम्मान। ठीक, आगे देखो, माने जो देश उनका अब नहीं बचा था, ठीक, उसके प्रति उनका, अ, सम्मान शो करना भी, शो करने का ये उनका तरीका था। While I was thinking of all this, कि जब मैं इन सब चीजों के बारे में सोच रहा था, तो I heard my name called, तो मैंने सुना कि मेरा नाम बुलाया गया, टीचर ने उसका नाम बुलाया। It was my turn to recite, कि अब मेरा टर्न था, मेरी बारी थी रिसाइट करने की, उच्चारण करने की, बोलने की, पढ़ने की, है ना। What, what would I not have given, मैंने क्या ना दिया होता, to be able to से, है ना, टू बी एबल टू से, इस योग्य होने के लिए, क्या, काहे के योग्य होने के लिए, कहने के लिए, क्या कहने के लिए, that dreadful rule for the participle all through, कि पूरे रूप से उस पार्टिसिपल के रूल को सीखने के लिए मैंने क्या ना दे दिया होता, वेरी लाउड एंड क्लियर, कि मैं अगर उसको अच्छे से सीख जाता, लाउड और clear, and without one mistake, और बिना मिस्टेक, यानी वो कह रहा है कि मैंने अपना पूरा एफर्ट दे दिया, झोंक दिया इसको बड़े अच्छे सीखने के लिए, but I got mixed up on the first words, लेकिन मैं जो पहले ही शब्द थे, फर्स्ट वर्ड्स थे, उनमें ही मिक्स हो गया, है ना, एंड स्टूड देयर, और मैं वहीं खड़ा रहा, holding on to my desk. अब वो कह रहा है जब मैं, मैंने हर एफर्ट दिया, हर प्रयास दिया, है ना, अपना पूरा प्रयास किया, what would not, what would I, uh, not have given to be able to say that, मतलब that that, uh, that dreadful rule for the participle all through, है ना, very loud, loud and clear, यानी बड़े लाउड और क्लियर कहने के लिए मैंने अपना हर प्रयास लगा दिया और मैं क्या ना दे दिया होता, है ना, मतलब हर प्रयास वो कह रहा है मैंने अपना कर दिया, लेकिन मैं पहले ही शब्दों में मिक्स हो गया।
और फिर वहीं holding on to my desk, अपनी डेस्क को होल्ड करे हुए मैं वहीं खड़ा रहा, क्यों कुछ कह नहीं सकता था। And not daring to look up, my heart beating, मेरे हार्ट जो, मेरा जो दिल था वो बीटिंग कर रहा था, धड़क रहा था। And not daring to look up, और मेरी हिम्मत नहीं थी ऊपर देखने की, समझ रहे। I heard, मैंने सुना, एम हेमेल से टू मी, कि एम हेमेल ने मुझसे कहा, कहा क्या कहा, I won't scold you, कि मैं तुम्हें नहीं डांटूँगा लिटिल फ्रेंच। अब जब मैं, मेरे से गलती हो गई तो मैंने ये सुना कि एम हेमेल ये कह रहे हैं कि मैं लिटिल फ्रेंच, छोटे फ्रेंच, मैं तुमको नहीं डांटूँगा। You must feel, you must feel bad enough, कि तुम जरूर से तुम्हें बुरा लग रहा होगा। You must feel bad enough, तुम्हें पहले से ही पर्याप्त बुरा लग रहा होगा। सी हाउ इट इज, देखो ऐसा है। सी देखो, हाउ इट इज, ऐसा है, देखो ये चीज कैसे है, देखो। Every day we have said to our self, प्रत्येक दिन हम अपने आप से कहते हैं, क्या कहते हैं, वाह छी, I have plenty of time, अरे हमारे पास तो बहुत समय है, I have plenty of time, I learn it tomorrow, कि मैं ये चीज कल सीख लूँगा। ऐसा हम लोग ए, आ, हमेशा एक दू-, एक अपने आप से ऐसा कहते हैं कि अरे हमारे पास बहुत समय है, सीख लेंगे, कल सीख लेंगे, कल देख लेंगे, है ना। एंड नाउ यू सी, अब तुम देखो, where we have come out, और अब देखो अब हमारे साथ क्या हुआ, वी हैव कम आउट, अब हम कहाँ आ गए, है ना। आह अरे, that's the great trouble with Alsace, अब यही पूरी परेशानी ऑलसेक के साथ भी ही यही चीज है ना, पूरे ऑलसेक के साथ यही परेशानी है। She puts off learning till tomorrow, अब परेशानी ये है कि बस जो सीखना है वो कल तक स्थगित है, कल तक ही सीख सकते हैं, है ना, क्योंकि ऑर्डर आ चुके हैं। तो now those fellows out there will have the right, अब वे फेलोज यानी वे व्यक्ति आउट देयर जो बाहर हैं, है ना, विल हैव द राइट, उनके पास राइट होगा, अधिकार होगा, टू से टू यू, आपसे कहने का, हाउ इज इट, ऐसा है, यू प्रिटेंड टू बी। अब देखो क्या है कि you pretend to be Frenchman, कि आप फ्रेंचमैन होने का ढोंग तो कर सकते हैं, बहाना तो कर सकते हैं, एंड एट, और तो भी यू कैन नाइदर स्पीक और nor, you can neither speak nor write your own language. कि देखो कल तक बात टालते टालते पढ़ाई में वही टाली, अब वही बात ऑलसेक तक आ गई, पूरे ऑलसेक के बारे में, क्योंकि जहाँ ये पढ़ा रहे वो ऑलसेक है, वो डिस्ट्रिक्ट। तो अब यही चीज ऑलसेक के साथ हो गई। क्या हो गई कि अब वे फ्रेंच, फ्रेंच, अ, हम फ्रेंच मैन होने का नाटक तो कर सकते हैं, अब ना हम फ्रेंच बोल सकते हैं ना हम, है ना, लिख सकते हैं अपनी खुद की लैंग्वेज को। But you are not the worst poor little French, कि बेचारे लिटिल फ्रेंच, अब तुम सबसे बुरे नहीं हो, you are not the worst, तुम सबसे बुरे नहीं हो। We have all a great deal To reproach our self with, कि we all, we have all a great deal. Great deal माने होता है बड़ी मात्रा। टू रिप्रोच, रिप्रोच माने होता है फटकारना, है ना, या कोसना। To reproach our self with, कि अब हमारे पास पर्याप्त कारण है कि हम अपने आप को भी कोसें। तुम ही सबसे बुरे नहीं हो जो तुम, तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है, हम, हम स्वयं को भी कोसते हैं उसके लिए, है ना। तो इतना टीचर एम हेमल को ये समझा रहा है, समझा के बता रहा है कि देखो भैया, तुम ही केवल, तुम्हारे ही अकेला दोष नहीं है कि तुम आ, नहीं सीख पाए या ये सब हुआ है, दोष हमारा भी है कुछ। फिर वो आगे बताता है, your parents were not anxious enough. Anxious माने चिंतित, एनफ माने पर्याप्त, कि तुम्हारे जो पेरेंट्स थे वो पर्याप्त चिंतित नहीं थे। टू हैव यू लर्न, कि वो तुम्हें सिखाने के प्रति चिंतित नहीं थे कि तुम्हें पढ़ाई सिखाएं, कुछ पढ़ाएं अच्छे से। They prefer to put you to work on a on a farm और at the mills. They preferred, वे पसंद करते थे, to put you to work on a farm और एट द मिल, कि वे तुम्हें या तो किसी फार्म या किसी मिल में काम करवाना तुम्हें पसंद करते थे। एंड I, और अगर ये तो हुआ पेरेंट्स का दोष कि पेरेंट्स तुम्हें पढ़ाना नहीं चाहते बल्कि मिल या फार्म में काम करवाना चाहते थे, फार्म में। एंड I, और मैं, I have been to blame also, अब मुझे भी अपने आप पर ब्लेम करना है, मेरा, मेरे पर भी ब्लेम बनता है। Have I not often sent, have I not often sent you to water my flowers, कि क्या अब मैं अपने आप पर अगर ब्लेम करूं तो have I not often sent you, क्या मैंने प्रायः तुम्हें नहीं भेजा, कहां नहीं भेजा, टू वाटर माई फ्लावर्स, कि तुम जाओ और मेरे फूलों को पानी दो, मैंने क्या तुम्हें अपने फूलों को पानी देने नहीं भेजा, है ना। Instead of learning your lesson, कि तुम्हें तुम्हारे पाठ सिखाने के बजाय मैंने भी तुम्हें पानी के लिए भेजा कि पौधों में पानी डाला हो। And when I wanted to go to I wanted to go fishing, और जब मैं फिशिंग के लिए जाना चाहता था तो did I not just give you a home holiday, तो क्या मैंने उस समय तुम्हें हॉलीडे नहीं दे दिया था, माने उस समय मैं तुम्हारी छुट्टी कर दिया करता था। तो दोष दोनों तरफ है, मुझे भी दोष है पूरा और तुम्हारे पेरेंट्स को भी पूरा दोष है कि तुम अगर नहीं सीख पाए तो उसके पीछे दो कारण हैं। पहला कारण तुम्हारे पेरेंट्स कि वे तुम्हें सिखाना नहीं चाहते थे, काम करवाना चाहते थे फार्म में या मिल में, और दूसरा कारण यह है कि मैंने, मैं भी सीरियस नहीं था, मैं तुम्हें पानी, पौधों में पानी डालने, अपने फूलों में पानी डालने भेज दिया करता था या छुट्टी दे देता था जब मुझे फिशिंग के लिए जाना पड़ता था, मछली पकड़ने के लिए। ठीक, आगे देखो, ये टीचर बात कर रहा है इसमें, इससे बच्चे से समझ सकते हो। देन, तब, from one thing to another, फिर एक चीज से लेकर दूसरी चीज, then from one thing to another, एक से दूसरी चीज, एक एक करके हर एक चीज। M Hamel went on to talk of the French language, कि एम हैमिल एक के बाद एक चीज पर वो फ्रेंच लैंग्वेज में बात करते गए। He went on, went on माने होता है जारी रखना, to talk of the French language, French language के बारे में एक चीज वो बताते रहे। सेइंग दैट, ये कहते हुए कि it was the most beautiful language in the world, कि जो फ्रेंच है वो संसार की सबसे ब्यूटीफुल लैंग्वेज है, द क्लियरेस्ट, सबसे स्पष्ट लैंग्वेज, द मोस्ट लॉजिकल, सबसे ज्यादा तार्किक लैंग्वेज, दैट की we must guard it among us and never forget it. और इतनी लॉजिकल, इतनी सबसे अच्छी, सुंदर, कितनी क्लियरेस्ट है कि हमें इसे अपने बीच गार्ड करना चाहिए, इसकी सुरक्षा करना चाहिए और इसे कभी नहीं भूलना चाहिए। बिकॉज, क्योंकि वेन आ पीपल, यहाँ आ पीपल का मतलब लोग नहीं है, यहाँ राष्ट्र से मतलब है, राष्ट्र, कि जब कोई राष्ट्र, जब, जब किसी राष्ट्र को एनस्लेव किया जाता है, when a people are enslaved, जब राष्ट्र को एनस्लेव किया जाता है तो as long as they hold fast to their language, कि फिर क्या होता है, तब तक जब तक लोग एज लॉन्ग एज, जितने लंबे समय तक, they hold fast to their language, जब तक वे अपनी भाषा में होल्ड फास्ट करते हैं, उसको कंट्रोल में रखते हैं, तो इट इज एज इफ, तो ये चीज वैसे ही होती है मानो, एज इफ माने होता है मानो, they had the key to their prison, कि मानो उनके पास चाबी हो, काहे की चाबी हो, उनके जेल की चाबी हो, प्रिजन की चाबी हो। Then he opened a grammar, ठीक, मतलब वो इतनी बात बताकर उन्होंने ग्रामर की बुक खोल ली, and read us our lesson, और हमें हमारा चैप्टर पढ़ के बताया। I was amazed to see, मैं बड़ा अमेज था, चकित था ये देखकर, टू सी ये देखकर, हाउ वेल, कितने अच्छे से, आई अंडरस्टूड इट, कि कितने अच्छे से मैंने चैप्टर समझा, बड़ा अच्छे से मुझे समझ में आ रहा था। All he said seemed so easy, और जो कुछ भी उन्होंने कहा बड़ा इजी लगा, सो इजी, बहुत इजी लगा। आई, है ना, आई थिंक, मुझे लगता है, टू, मुझे भी लगता है कि दैट की I had never listened so carefully, कि मैंने कभी भी बड़े आसानी से, बड़े केयरफुली, बड़े सावधानी से इतना मैंने कभी नहीं समझा था, ऐसा मुझे लगा, क्योंकि उस दिन बड़ा चैप्टर समझ में आ रहा था कायदे से, तो मुझे लगा। ठीक, आगे देखें। एंड और that he had never explained everything with so much patience, और मुझे ये भी लगा कि he had never explained everything, कि उन्होंने कभी भी इतने विद सो मच पेशेंस, कि बड़े अच्छे धैर्य के साथ उन्होंने कभी भी शायद इतने अच्छे से पहले समझाया भी नहीं था। It seemed almost, it seemed ये लगा, लगभग लगा, और एज इफ मानो, मानो लगा, the poor man wanted to give us, और ऐसे भी लगा मानो कि ये बेचारा आदमी अपने टीचर को बेचारा कह रहा है, क्योंकि टीचर भी दुखी है वो भी दुखी है, है ना। Wanted to give us all he knew before going away, कि जाने से पहले ऐसे लग रहा था जैसे जाने से पहले टीचर सब कुछ हमें देना चाहता हो। And to put it all into our heads at one stroke, stroke माना प्रहार, हेड्स माना सिर, और ऐसे लग रहा था मानो ये हमारे सिर में एक ही प्रहार, प्रहार से सब कुछ डाल देना चाहता हो, ऐसे लगा। ठीक। आफ्टर दी ग्रामर, ग्रामर के बाद we had a lesson in writing, हमने एक लेसन पढ़ा, एक लेसन हमारा हुआ जो राइटिंग पर था, लेख पर था, है ना। दैट डे, उस दिन M Hamel had new copies for us, उस दिन एम हैमिल हमारे लिए नई कॉपी लाए थे। Written in a beautiful round hand, कि जिसमें बड़े ब्यूटीफुल सुंदर राउंड हैंड में लिखा था। क्या लिखा था? फ्रांस ऑलसेक, फ्रांस ऑलसेक, ये चीज लिखी थी। फ्रांस लिखा था, ऑलसेक लिखा था, फ्रांस लिखा था, ऑलसेक लिखा था, है ना। दे लुक्ड लाइक फ्लैग्स, और वे सब चीजें ऐसे लग रही थी जैसे फ्लैग्स हों, झंडे हों, floating everywhere in the school room. और वे जो ये जो शब्द लिखे ना, फ्रांस ऑलसेक, फ्रांस ऑलसेक, उन कॉपियों में जो एम हैमिल लाए हुए थे, है ना, तो वे शब्द ऐसे लग रहे जैसे छोटी छोटी ये फ्लैग्स हो, झंडे हो, floating everywhere in the school room, hung from the rod at the top of our desk, और ऐसे लग रहे थे जैसे ये झंडे हो जो पूरे रूम में तैर रहे हो, और हंग फ्रॉम दी रॉड, और एक रॉड से हंग हो, लटके हुए हैं झंडे, at the top of our desk, हमारी डेस्क की टॉप में, ठीक, हमारी डेस्क के ऊपर रॉड से लटके हुए झंडे की तरह लग रहे थे, पूरे रूम में फैले हुए। You, you ought to have seen how everyone set to work, you ought to have seen, आपको देखना चाहिए था, जरूर देखना चाहिए था, how everyone set to work, कि कैसे प्रत्येक जो भी क्लास में था अपने अपने काम में सेट था, बिल्कुल वर्क में, क्योंकि सभी एकाग्र हैं उस दिन, है ना। सेट टू वर्क कि मतलब ये देखने को चीज बनती थी कि उस दिन सभी लोग अपने अपने काम में बड़ा मस्त हैं, कोई भी ऐसा नहीं जो काम में लीन ना हो, सभी लोग लीन थे उस दिन, ठीक। And how quiet it was, और उस दिन कितना शांत माहौल था, हाउ क्वाइट इट वाज, उस दिन कितना शांत था। द ओनली साउंड, जो एकमात्र आवाज अगर आ रही थी, साउंड था, तो was the scratching of the pens over the paper, कि केवल जो आवाज आ रही थी वो पेन के पेपर पर स्क्रैच होने की आवाज आ रही थी, घिसने की आवाज, है ना। वंस, एक बार, सम बीटल्स, कुछ भृंग, फ्लू इन, कुछ बीटल्स अंदर उड़ के आ गए, कीट पतंग वगैरह। But nobody paid any attention to them, लेकिन किसी ने भी उन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। कि एक बार बीटल्स उड़ के आए, भृंग अंदर उड़ के आए, लेकिन किसी ने भी उन पर ध्यान नहीं दिया। Not even the littlest one, यहां तक कि छोटे बच्चों ने भी ध्यान नहीं दिया। लिटलेस्ट वन, जो छोटे बच्चे थे उनने भी ध्यान नहीं दिया। हु वर्कड राइट, कि जो काम कर रहे थे, ठीक काम कर रहे थे। ऑन ट्रेसिंग, ट्रेसिंग माने होता है निशान लगाना, ट्रेसिंग देयर फिश हॉक्स, जो फिश हुक्स को जो निशान लगा रहे थे, कहने का मतलब फिश हुक्स वगैरह बना रहे थे, चित्र वगैरह उन पे लगे हुए थे वो काम में, तो उन्होंने इन, इन बीटल्स पर कोई ध्यान नहीं दिया, छोटे बच्चों ने भी ध्यान नहीं दिया, जबकि छोटे बच्चे ध्यान देते हैं इन सब चीजों पर। एज इफ मानो दैट, एज इफ मानो, मानो उन्होंने ध्यान नहीं दिया, मानो कि, मानो दैट वाज फ्रेंच, मानो कि वो जो वो काम कर रहे वही फ्रेंच हो, टू है ना, वही फ्रेंच हो। On the roof the pigeons cooed very low, अब छत पर क्या था, जो पिजन्स थे, जो कबूतर थे, बड़े कू कर रहे थे, माने बोल रहे थे, गुटर गुटर कर रहे थे, बड़े slowly slowly, low and low आवाज में। And I thought to myself, मैंने खुद से सोचा, will they make them sing in German, और मैंने खुद से सोचा कि क्या इनको ये जर्मन में ही गवाएंगे, मेक देम सिंग, यानी जो जर्मन वाले लोग हैं जिन्होंने ये ऑर्डर दिया हुआ है कि फ्रांस में अब केवल जर्मन पढ़ाई जाएगी, तो क्या वे कबूतरों से भी जर्मन गवाएंगे, इवन द पिजन्स, कि यहां तक कि पिजन से भी जर्मन में ही गवाएंगे क्या, ये चीज वो कह रहा है। Whenever I looked up from my writing, कि जब कभी मैंने अपनी राइटिंग से ऊपर देखा, ठीक ऊपर झांक के देखा, तो आई सॉ, मैंने देखा, क्या देखा, M Hamel sitting motionless in his chair, कि एम हैमिल मोशनलेस, बिना हिले डुले अपनी चेयर पर बैठे हुए हैं, sitting motionless in his chair and gazing first at one thing, और गेज माने घूर रहे, फर्स्ट एट वन थिंग, पहले तो एक चीज को देख रहे, देन एट अनदर, और फिर दूसरी तरफ देख रहे, एज इफ मानो he wanted to fix in his mind, मानो वो ऐसे देख रहे जैसे वो अपने माइंड में फिक्स करना चाहते हो, जस्ट ठीक ठीक, how everything looked in that little school room, कि कैसे हर चीज उस छोटे से स्कूल रूम में दिख रही, वो हर चीज को फिक्स कर लेना चाहते थे, हर चीज को वो क्या कर लेना चाहते थे, फिक्स कर, कर लेना चाहते, इसलिए वो हर चीज को बड़े गौर से क्लास में देख रहे थे, हर चीज को अपने माइंड में डालना चाहते हैं, ऐसे वो देख। फ्रेंच फैंसी मानो कल्पना करो, फॉर फोर्टी इयर्स, चालीस साल से, है ना, forty years he had been there in the, in the, कि मानो चालीस साल से he had been there in the, कि मानो चालीस साल से वो कहाँ हो, ठीक, इन द सेम प्लेस, एक ही जगह में हो, with his garden outside the window, कि उस जगह में जहां उनका गार्डन है खिड़की के बाहर, outside the window, and his class in front of him, और उनकी क्लास है उनके ही सामने, जस्ट लाइक दैट, जैसे कि अभी। Only the desk and benches have been worn smooth, कि केवल जो डेस्क और बेंचेस वगैरह हैं वही केवल स्मूथ हुई है, वही चिकनी हो गई घिस घिस के, है ना। द वॉलनट ट्री, और जो अखरोट वगैरह के पेड़ हैं इन द गार्डन वर टॉलर, वे थोड़ा और लंबे हो गए। यानी 40 सालों में अगर कुछ बदला है तो ये बदला है कि जो डेस्क और बेंचेस है वो घिस के स्मूथ हो गई है, वॉर्न स्मूथ हो गई है। जो वॉलनट ट्री है गार्डन में वे थोड़ा और वे थोड़ा और लंबी हो गई। और जो हॉप वाइन है, है ना, एक प्रकार की बेल होती है, तो जो बेल है the hop vine that he had planted himself, कि जिसको उन्होंने खुद प्लांट किया था, himself twined about the windows, कि वो खिड़की में ट्वाइंड हो गई, गुथ गई, लिपड़ गई, टू दी रूफ, विंडो से लेके कहां तक लिपड़ गई, रूफ तक, छत तक लिपड़ गई, है ना। How it must have broken his heart, कि कैसे इस चीज ने उनका हृदय तोड़ा होगा। To leave it all, poor man, बेचारा आदमी, कि इन सबको छोड़ते हुए कैसे इन सब चीजों ने उनका दिल तोड़ा होगा। To hear his sister moving about, और टू हियर, अब वो सुन रहे, his sister moving about in the room above, कि ऊपर उनकी जो सिस्टर है वो भी, उसकी आवाज भी सुनाई दे रही, वो क्या कर रही, रूम में मूव अबाउट कर रही, माने चल रही, और क्या कर रही वो चलते हुए पैकिंग देयर ट्रंक्स, ट्रंक्स माने होता है बक्सा, वो बक्सा वगैरह पैक कर रही है। फॉर, चूंकि they must leave the country the next day, क्योंकि अगले दिन उनको देश क्या करना है, छोड़ना है, अगले दिन उन्हें क्या करना है, देश को छोड़ना है। आगे चलो। But he had the courage to hear every lesson to the very last, लेकिन अब नैरेटर बताता है but he had the courage to hear every lesson to the very last, कि अंत तक हर लेसन को सुनने का उनके पास साहस था। आफ्टर राइटिंग, लिखने के बाद, we had a lesson in history, अब हिस्ट्री का हमारा एक लेसन हुआ। And then the babies chanted their बा बी बी बो वू, फिर बच्चों ने ये चैंट किया, उच्चारण किया, बा बी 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 बो बो, कुछ पढ़ रहे बच्चे, छोटे बच्चे। Down there at the back, और डाउन नीचे, देयर वहां, at the back of the room, room के पीछे, ओल्ड हाउसर, Had put on his spectacles, old Hauser ने अपने चश्मों को पहना, and holding his primer in both hands, और अपनी प्राइमर को दोनों हाथों में होल्ड करे हुए, पकड़े हुए, जो ओल्ड हाउसर है, गांव का बूढ़ा व्यक्ति, वो क्या कर रहा है, spelled the letters with them, और वो लेटर्स को स्पेल्ड कर रहा है, माने पढ़ रहा है। वो क्या कर रहा है, वो ओल्ड हाउसर पढ़ रहा है उन लेटर को, ठीक, वो क्या कर रहा है, पढ़ रहा है। तो यू यू कुड सी, आप देख सकते हैं, दैट की ही टू, वह भी, वाज क्राइंग, वह भी रो रहा था, कि ओल्ड हाउसर भी पढ़ते हुए रो रहा था। His voice trembled with emotion, अब भाव के कारण उसकी जो वॉइस थी वो ट्रेम्बल हो रही थी, कप रही थी, लड़खड़ा रही थी, है ना। And it was so funny to hear him, और उसको सुनना अपने आप में बड़ी फनी चीज थी, बड़े वो अजीब तरीके से पढ़ रहा था। दैट की we all wanted to laugh and cry, कि हम सब भी हंसना और रोना चाहते थे, चिल्लाना चाहते थे। आह, अरे, how well I remember it, कि कितना अच्छे से मुझे ये याद है, दैट लास्ट लेसन, कि वो अंतिम लेसन मुझे कितना अच्छे से याद हो गया। ऑथर ये यहाँ नैरेटर ये चीज बता रहे हैं कि कितना अच्छे से ये चैप्टर मुझे याद हो गया, क्योंकि अब बड़ा एकाग्रता से ये चीज पढ़ी जा रही और सुनी जा रही। ऑल एट वंस, तुरंत, उसी समय, all at once the church clock struck twelve, कि उसी समय चर्च की जो क्लॉक थी, घड़ी थी, उसमें बारह बज गए। देन एंगलस, और फिर एंगलस शुरू हो गया। एंगलस माने होते हैं एक प्रकार की प्रार्थना, एंजलस शुरू हो गई, है ना। एट द सेम मोमेंट, उसी क्षण, the trumpets of the Prussian, trumpet माने होता है तुरही, एक प्रकार का भोंपू हो जा, होता है जो बजाया जाता, लंबी सूंड सी निकली होती है, वो बजाया जाता है, है ना। At the same moment the trumpets of the Prussians returning from the drill, अब जो प्रशियन सोल्जर्स जो ड्रिल से यानी युद्ध अभ्यास से जो लौट रहे थे, वो ट्रम्पेट बजाते हुए आ रहे थे, भोंपू वगैरह बजाते हुए आ रहे थे, साउंडेड अंडर द विंडो, कि उनकी जो आवाज है वो विंडो के नीचे से आ रही थी, खिड़की के नीचे से आवाज आ रही थी। तो एम हेमिल स्टूड अप, जो एम हेमिल थे, जो टीचर थे, वो वहीं खड़े हो गए। Stood up very pale, pale माने होता है मुरझाया हुआ, हल्का पीला, इन हिज चेयर, कि अपनी चेयर में वो खड़े हो गए, मतलब चेयर से खड़े हो गए, मुरझाया हुआ चेहरा लेकर, है ना, very pale in his chair, अपनी चेयर में ही वो खड़े हो गए। I never saw him look to so tall, कि मैंने उनको कभी नहीं देखा था कि वो इतने टॉल दिखाई देते, इतने लंबे, यानी पहली बार वो टीचर को ऑब्जर्व कर रहा है कि टीचर इतना लंबा है, ठीक, समझ रहे। तो आगे देखें, यानी इसके पहले उसने ध्यान नहीं दिया था कभी टीचर के अपीयरेंस पर कि टीचर लगता कैसे है, दिखता कैसे। चलो, अब टीचर क्या कहता है, माय फ्रेंड्स, मेरे मित्रों, सैड ही, उसने कहा, आई आई, मैं मैं। अब इतना कहते हुए आई आई, इतना उसने कहा, बट समथिंग चोक्ड हिम, लेकिन जब इतना उसने कहा तो कोई चीज है जो उसको चोक कर दिया किसी चीज ने, माने रुंध गया, गला रुंध गया उसका। He could not go on, go on माने होता है जारी रखना, अब वो और ज्यादा नहीं पढ़ पाया। Then he turn to the black board, then तब he turn to the black board, फिर वो ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़ा। देन तब he turn to the black board, वो ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़ा। Took a piece of chalk, उसने चॉक का एक पीस लिया। And bearing on, bearing on मान, बियर मान होता है धारण करना, bearing on with all his might, might मान होता है सामर्थ्य या शक्ति, अपनी पूरी शक्ति से इसको धारते हुए, ए, सा, ए, धारण करते हुए, ही रोट, उसने लिखा, as large as he could, कि जितना बड़ा वो लिख सकता था उतने बड़े अक्षरों में उसने लिखा। क्या लिखा, मतलब एक चौक का एक पीस उठाया, then he turn to the black board, और ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़ा, took a piece of chalk, chalk का एक टुकड़ा लिया, and bearing on with all his might, अपनी इस पूरी शक्ति के साथ उसको पकड़ते हुए, he wrote as large as he could, उसने इतना बड़ा लिखा जितना वो लिख सकता था। क्या लिखा, वाइब ला फ्रांस, कि फ्रांस जियो फ्रांस, ठीक, तुम जीवित रहो फ्रांस, ऐसा लिखा, जिसका भावार्थ है जियो फ्रांस। देन तब ही स्टॉप्ड, फिर वो रुक गया, and leaned on his, and leaned, टिक गया ऐसे, लीन्ड है ना, his head against the wall, और दीवार से अपना सिर उसने ऐसे क्या कर लिया, लगा लिया, है ना, माने टिक गया दीवार से, है ना। Then he stopped and leaned his head against the wall, दीवार से टिक गया, एंड विदाउट अ वर्ड, और बिना एक शब्द के, ही मेड अ गेस्चर, और उसने एक इशारा किया, ठीक, एक हाव भाव दिखाया, टू अस, हमें, विद हिज हैंड, अपने हाथ से कहा, स्कूल इज डिसमिस, कहा स्कूल इज डिसमिस्ड, कि स्कूल जो है वो डिसमिस हुआ, यू मे गो, तुम जा सकते हो। तो इस तरीके से ये जो चैप्टर है वो कंप्लीट इसका एक्सप्लेन हो गया है। अब आगे हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर वगैरह जो है वो पढ़ेंगे, ठीक है। तो यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।